आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौ Hindi CourseB की पाठ्यपुस्तक स्पर्श भाग एक से Naye Ilake Me कविता की व्याख्या। और इस कविता के नोट्स प्राप्त करने के लिए आप मेरी Website पर विजिट कर सकते हैं। Website है W W dot Madhukalash dot in. इन नए बसते इलाकों में जहां रोज़ बन रहे हैं नए नए मकान, मैं अक्सर रास्ता भूल जाता हूँ। और इन पंक्तियों में आए कठिन शब्दों के अर्थ कुछ इस प्रकार हैं। इलाका का अर्थ है क्षेत्र और अक्सर का अर्थ है प्राय या हमेशा। आइए अब इन पंक्तियों की व्याख्या करते हैं। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि ने इलाके में तीव्र गति से हो रहे निर्माण को एक संकट के रूप में दर्शाया है। कवि कहता है कि नए इलाके में रोज़ नए नए मकान बन रहे हैं। इन नए नए मकानों के बीच कवि जब भी आता है वह अक्सर रास्ता भूल जाता है। शहर में नए मोहल्ले रोज़ ही बसते हैं। ऐसी जगहों पर रोज़ नए नए मकान बनते हैं। रोज़ रोज़ नए बनते मकानों के कारण कोई भी व्यक्ति ऐसे इलाके में रास्ता भूल सकता है। कवि को भी यही परेशानी होती है। वह भी इन मकानों के बीच रास्ता हमेशा भूल जाता है। धोखा दे जाते हैं पुराने निशान, खोजता हूँ ताकता पीपल का पेड़, खोजता हूँ ढहा हुआ घर और ज़मीन का खाली टुकड़ा, जहाँ से बाएं मुड़ना था मुझे। फिर दो मकान बाद बिना रंग वाले लोहे के फाटक का घर था एक मंजिला। इस काव्यांश के कठिन शब्दों के अर्थ। ताकता का अर्थ है देखता, ढाहा अर्थात घिरा हुआ, ध्वस्त, फाटक दरवाज़ा। अपने निश्चित ठिकाने पर पहुंचने के लिए आने जाने के रास्ते में लेखक कई निशानियां बनाता है, लेकिन वे भी काम नहीं आती। कवि कहता है कि जो पुराने निशान हैं वे धोखा दे जाते हैं, क्योंकि पुराने निशान तो सदा के लिए मिट जाते हैं। कवि के साथ अक्सर ऐसा होता है कि वह अपना गंतव्य ढूंढने के लिए अपने द्वारा रखी गई निशानी पीपल के पेड़ को खोजता है, परंतु नए मकानों के बनने के कारण उस पीपल के पेड़ को काट दिया गया है। फिर कवि पुराने गिरे हुए मकान को ढूंढता है, परंतु वह भी उसे अब कहीं दिखाई नहीं देता। अपने ठिकाने तक पहुंचने के लिए कवि ज़मीन के उस खाली टुकड़े को ढूंढता है जिसके पास से बाएं मुड़ना पड़ता था, और फिर दो मकान के बाद बिना रंग वाले लोहे के दरवाजे वाले एक मंजिले मकान में जाना होता था, पर उसके द्वारा याद की गई सभी निशानियां मिट चुकी हैं।
कहने का तात्पर्य यह है कि अब बहुत से नए मकानों के बन जाने के कारण कवि को घर का रास्ता ढूंढने में परेशानियों का सामना करना पड़ता है। और मैं हर बार एक घर पीछे चल देता हूँ या दो घर आगे ठकमकाता हूँ। यहाँ रोज़ कुछ बन रहा है, रोज़ कुछ घट रहा है, यहाँ स्मृति का भरोसा नहीं। और कठिन शब्द हैं ठकमकाता, जिसका अर्थ है धीरे धीरे या डगमगाते हुए। स्मृति का अर्थ है याद। कवि कहता है कि अपने गंतव्य तक पहुंचने के लिए उसने जो निशानियां रखी थी वे सभी निशानियां इस परिवर्तनशील संसार में धोखा दे जाती हैं, यानी इन निशानियों का अब कहीं नामो निशान नहीं रह गया है। उसे हर बार लगता है जैसे वह एक घर पीछे आ गया है या फिर दो घर डगमगाते हुए आगे बढ़ गया है। कवि कहता है नए इलाके में रोज़ ही कुछ नया बन रहा है, कुछ पुराना टूट रहा है। इस बदलते परिवेश के चलते हमारी स्मृतियां व्यर्थ हैं, स्मृतियों पर भरोसा नहीं किया जा सकता। जहां रोज़ ही कुछ नया बन रहा हो और कुछ मिट रहा हो, वहां अपने घर का रास्ता ढूंढने के लिए अपनी याददाश्त पर भरोसा नहीं किया जा सकता। एक ही दिन में पुरानी पड़ जाती है दुनिया, जैसे वसंत का गया पतझड़ को लौटा हूँ, जैसे वैसाख का गया भादों को लौटा हूँ। अब यही है उपाय कि हर दरवाज़ा खटखटाओ और पूछो, क्या यही है वो घर? समय बहुत कम है तुम्हारे पास। आ चला पानी ढहा आ रहा आकाश, शायद पुकार ले कोई पहचाना ऊपर से देखकर। और इस काव्यांश के कठिन शब्दों के अर्थ, वसंत छह ऋतुओं में से एक ऋतु, पतझड़ एक ऋतु जब पेड़ों के पत्ते झड़ते हैं, वैसाख अर्थात वैशाख, चैत अर्थात चैत्र के बाद आने वाला महीना, भादो सावन के बाद आने वाला महीना, आकाश अर्थात आकाश, गगन। कवि कहता है कि नए इलाके में एक ही दिन में सब कुछ इतनी जल्दी बदल जाता है कि एक दिन पहले की दुनिया पुरानी लगने लगती है। तात्पर्य यह है कि यादें एक ही दिन में पुरानी पड़ जाती हैं, जैसे एक ही पल में कई सदियां गुजर गई हों। कवि को ऐसा लगता है जैसे वह महीनों बाद लौटा है। ऐसा लगता है जैसे वह बसंत ऋतु में बाहर गया था और पतझड़ में लौट कर आया है, जैसे वैशाख ऋतु में गया था और भादों में लौटा हो। कवि कहता है कि अब यही उपाय शेष है और उसकी इच्छा भी यही है कि हर घर का दरवाज़ा खटखटा कर पूछा जाए कि क्या यह वही घर है जिसमें उसके परिचित रहा करते थे। कवि कहता है कि उसके पास अपने गंतव्य तक पहुंचने के लिए बहुत कम समय है, क्योंकि अब तो आसमान में बादल छा गए हैं और बारिश आने वाली है।
अब कवि को उम्मीद है कि कोई परिचित उसे देख ले और पहचान कर पुकार ले। मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Madhu Kalash चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।